हमारा अस्तित्व किसके पीछे है? हमारा अस्तित्व जो ये शरीर दिखाई देता है, मात्र इस शरीर के पीछे हमारा अस्तित्व नहीं है। शरीर के पीछे भी कोई ऐसी वस्तु है, कोई भी ऐसा एलिमेंट है, सब्सटेंस है जिसके पीछे हमारा अस्तित्व है, और वह अस्तित्व है आत्मा, कॉन्शियसनेस। जो धर्म दर्शन पुनर्जन्म में विश्वास करते हैं, कर्म में विश्वास करते हैं, पुण्य पाप में विश्वास करते हैं, वे सभी आत्मा में विश्वास करते हैं और वे वे आत्मा के कर्तृत्ववाद के अंदर विश्वास करते हैं। और दूसरे इस तरीके के लोग होते हैं जो अनात्मवादी होते हैं, वो आत्मा के अंदर विश्वास नहीं करते हैं, जैसे कि चार्वाक दर्शन है। तो ये चार्वाक दर्शन आत्मा में विश्वास नहीं करता है। चार्वाक दर्शन करता है, कहता है कि eat drink and be merry, खाओ पियो और मौज करो। और ये जो शरीर है इसके न तो इसके पीछे कुछ है न कुछ इसके आगे है, और शरीर के साथ साथ में ये चेतना अपने आप ही मर जाती है। और वो कहते हैं कि ये जो चेतना है पैदा कैसे होती है, वो उदाहरण दे करके बताते हैं कि जब शराब बनाई जाती है तो शराब के अंदर बहुत सी चीजें, गुड़ है, जैसे गेहूं है, और और भी कुछ पदार्थ मिला करके उसको सड़ाया जाता है। सड़ाने के बाद के अंदर उसके अंदर मादकता पैदा होती है। जैसे कि इन वस्तुओं के मिलाने से मादकता अपने आप पैदा होती है, उसी तरह से ये जो जो पंचभूतात्मक सृष्टि है, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, और इसी से ये शरीर बना हुआ है। इसके शरीर के निर्माण के साथ साथ के अंदर ये चेतना अपने आप मादकता की तरह पैदा होती है। उनका अपना व्यू है, लेकिन हम आत्मकर्तृत्ववाद के ऊपर जो बात कर रहे हैं वो आत्मा में आस्था रखने वाले धर्म दर्शनों की बात कर रहे हैं। कई ऐसा मानते हैं कि ये सारी सृष्टि जो है वो ईश्वर चलाता है और ईश्वर की मर्जी के बिना एक पत्ता भी नहीं हिलता है। और वेदांत ये कहता है कि ये अहम ब्रह्मास्मि, मैं ब्रह्म हूं, और ये जो जीव है, शरीर को जीव माना गया है, ये जीव ये ब्रह्म का अंश है। जब इस जीव को ब्रह्म का आभास हो जाता है तब वो ब्रह्म के अंदर लीन हो जाता है और ब्रह्म के अंदर उसकी लीन होने के बाद में उसकी मुक्ति हो जाती है। आज मैं आपको आत्मकर्तृत्ववाद की बात बताने जा रहा हूं, वो जैन दर्शन के संदर्भ में है। जैन दर्शन क्या कहता है कि आत्मा विभू नहीं है। कई लोग मानते हैं कि आत्मा सारी सृष्टि के अंदर समाई हुई है, लेकिन जैन दर्शन कहता है कि आत्मा शरीर तक ही सीमित है।
चींटी का शरीर है तो उस उतने ही शरीर के अंदर, पूरे शरीर के अंदर आत्मा है। हाथी का शरीर है तो हाथी के शरीर के अंदर है, मनुष्य का शरीर है तो मनुष्य के शरीर में, और डायनासोर्स है उसके शरीर के अंदर, जो मतलब शरीर के बाहर आत्मा नहीं है। और वही आत्मा जो है जब छोटा शरीर होती है तो अपने परमाणुओं को सिकुड़ देती है, और जब शरीर बड़ा हो जाता है तो प्राणियों अपने अपने अप, जो अपने प्रदेशों को जो है वो आत्मा फैला देती है। तो इस तरीके से आत्मा वही है, लेकिन ये संकोचन के द्वारा और विकोचन के द्वारा जो है आत्मा छोटी बड़ी रूप के अंदर, शरीर के अंदर, आत्मा शरीर व्यापी है, ये कहना चाहते हैं। शरीर के बाहर में आत्मा नहीं है। और दूसरा जो है आत्मा के लिए बताया जाता है कि आत्मा अजर है, अमर है, अविनाशी है। इसका कोई रंग नहीं, रूप नहीं, गंध नहीं, वर्ण नहीं, ये जलती नहीं, ये मरती नहीं, ये कटती नहीं, ये किसको रोकती नहीं, ये किससे रुकती नहीं है। और ये अनंत ज्ञान वाला है, अनंत दर्शन वाला है, अनंत शक्ति वाला है और अनंत सुख का भंडार है, ब्लिस है। इसी कारण से हम जो चतुर्थ पुरुषार्थ की पुरुषार्थ चतुष्टय की बात करते हैं, उसके अंदर सबसे बड़ा लक्ष्य होता है हमारा सिद्धि का है, सिद्ध बुद्ध मुक्त होने का जो हमारा जो मूल लक्ष्य है वह यही है कि आत्मा को लिबरेट करना, आत्मा को इमांसिपेशन, साल्वेशन में ले जाना, कि आत्मा अपने प्योर फॉर्म के अंदर आ जाए। तो ये उस आत्मा के बारे के अंदर बात हुई। अब ये है कि आत्मा की परिभाषा क्या है। अनंत असंख्य जो है चेतनामय परमाणुओं के पिंड को जो है आत्मा कहते हैं। वो सारे परमाणु जो है वो चेतनामय है और ये असंख्य है, अनंत है। और जब छोटा शरीर होता है तो सिकुड़ जाते हैं और शरीर बड़ा हो जाता है तो वही प्रदेश जो है पूरे शरीर में फैल जाते हैं और पूरे शरीर को जो है वो शक्ति देते हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि आत्मा अनंत चित्तों वाली है, यानी शरीर के हर अवयव को जो है चेतना देने वाली आत्मा होती है। अब आत्मकर्तृत्ववाद की हम बात करें कि आत्मा ये शरीर कैसे धारण करती है और क्यों धारण करती है। आत्मा दो तरह की बताई जाती है। एक तो प्योर आत्मा होती है जो कि साल्वेशन में, इमांसिपेशन के अंदर सिद्ध बुद्ध मुक्त होती है, वो अशरीरी होती है। लेकिन एक आत्मा बॉन्डेड होती है, जैसे मेरा शरीर है, ये शरीर के अंदर आत्मा बद्ध आत्मा है, बॉन्डेड आत्मा है। बॉन्डेड आत्मा कब होती है? किसके साथ में? कार्बन शरीर जुड़ा हुआ होता है। जब गीता में भी कहा गया है कि जिस तरीके से मनुष्य एक पुराने कपड़े को जीर्ण शीर्ण हो जाता है, उसको छोड़ देता है, उसी तरीके से ये आत्मा भी जब शरीर जीर्ण शीर्ण हो जाता है, कृशकाय हो जाता है, तो शरीर को छोड़ करके दूसरे शरीर के अंदर वो जो चली जाती है और कुछ नियम के तहत जाती है। तो इस तरीके से आत्मा के साथ में कार्बन शरीर जुड़ा हुआ होता है।
पांच जैन दर्शन में पांच तरीके के शरीर बताए जाते हैं। औदारिक शरीर, वैक्रिय शरीर, आहारक शरीर, तेजस शरीर, कार्मण शरीर। तो अब देखिए कि ये जो मेरा जो शरीर दिखाई दे रहा है ये औदारिक शरीर है। हाड़ मांस के पुतले को औदारिक शरीर कहा जाता है।